My dear students जूले बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो ये है हिंदी क्लास फर्स्ट हिंदी के क्लास, ठीक है बच्चों? तो आप लोग देखिए पेज नंबर फोर्टी फाइव पे, ठीक है बच्चों? आ, तो आ, ये वाला यानी चलो नाम भर कर पूरा वाक्य पढ़ी, ये हम लोगों ने पहले क्लास में पढ़ी है। आ, तो इस पे कुछ थोड़ा गलत हुआ है तो इसलिए मैं आप सबसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा था, आ, मैंने इस पे लिखा था बोल, ठीक है। आ, तो आ, बा ओ ला बोल, तब तो आ, हम लोग क्या पढ़ रहे थे, एक की मात्रा पढ़ रहे थे, ठीक है। आ, तो इस पे आएगा एक की मात्रा वाले शब्द। तो ये गलत हो गया है, तो इस पे आप लोगों को लिखना है गेंद, ठीक है। गा ए न द गेंद, ठीक है बच्चों। रामेश गेंद खेल रहा है, यानी रामेश गेंद का मतलब क्या है, बॉल, ठीक है। यानी बॉल को हम इंग्लिश हिंदी में कहते हैं गेंद। तो रामेश गेंद खेल रहा है, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ इसको ठीक कर लीजिए, ठीक है बच्चों। तो इसके बाद आज हम पढ़ेंगे यहाँ से, यानी चैप्टर नंबर ग्यारह का जो दूसरे पेज पे है पढ़ो, ठीक है। यानी यहाँ पर एक छोटा सा आ, कहानी है, उसको आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप लोग देखिए पेज नंबर फोर्टी सेवन पे। तो सबसे पहले आज दिनांक है बीस नौ दो हज़ार इक्कीस। तो आप लोग अपनी बुक पे अच्छे से देखिए। कैलाश भैया बैठक में बैठे हैं, यानी कैलाश भैया कहाँ बैठे हैं, बैठक में बैठा, यानी बैठे, यानी बैठक का मतलब जो आ, एक कमरे में बहुत सारे लोग बैठते हैं उसमें बैठे हैं, जैसे कि मीटिंग यानी स्टाफ रूम, जैसे स्टाफ रूम में बहुत सारे बैठते हैं और या और मीटिंग हॉल में बहुत सारे लोग बैठते हैं। तो वो कैलाश भैया कहाँ बैठे हैं, बैठक में बैठे हैं, ठीक है। वे थैले में से पैसे निकल रहे हैं, यानी वो आ, क्या कर रहे हैं, थैले में से पैसे निकल रहे हैं, ठीक है। सैनिक मैदान में खड़े हैं, यानी सैनिक का मतलब सिपाही, मैदान का मतलब ग्राउंड में खड़े हैं।